सो यार React js की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए बात करते हैं एरे के बारे में। और एरे क्या होता है? एरे वही चीज़ होती है जो हमने बाकी की अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर समझी है। वर्ल्ड की आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ले लो, एरे का कंसेप्ट आपको यहाँ पे सेम मिलेगा। और एरे का कंसेप्ट सेम मिलेगा तो एरे इसमें भी वही है, कोई यहाँ पे अलग चीज़ नहीं है। जो मैंने आपको JavaScript के अंदर चीज़ें बताई थी, JavaScript की सीरीज़ ज़रूर चेकआउट करना। उसके अंदर मैंने आपको बताया है कि यार एरे को किस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं और एरे का कोड हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं जब भी हमको कोई प्रोजेक्ट मिलेगा। इनफैक्ट हमको यार डेफिनेटली कहीं ना कहीं एरे का काम पड़ता है जब भी हम लोग एक कोई प्रोजेक्ट प्रोडक्ट बिल्ड कर रहे होते हैं या फिर हम लोग कोई ऐसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं जिसमें एरे का कंसेप्ट है, तो यार एरे का कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। अब एरे क्या है अगर हम लोग बात करें ना, एक बार फिर से मैं आपको क्विकली बता देता हूँ, फिर हम लोग थोड़ा कोड पे चलेंगे। तो एरे क्या है? एक सिंगल यूनिट के अंदर मल्टीपल वैल्यू को स्टोर करना। अब ये मैंने क्या बोल दिया, मल्टीपल वैल्यू को स्टोर करना मतलब देखो यार मैं आपको बताता हूँ, अगर मैं इस ऐप डॉट जेएस के अंदर जाऊँ और मैं यहाँ पे लिखूँ लेट नेम, ठीक है, इक्वल्स टू मैं यहाँ पे डालूँ अंकित, ठीक है। मैंने एक नेम नाम से वेरिएबल बनाया, मैंने कुछ ही नहीं किया, मैंने नेम नाम से वेरिएबल बनाया, मैंने इक्वल्स टू यहाँ पे ए यानी कि I T पास कर दिया, मैंने एक स्ट्रिंग पास कर दी। अब ये स्ट्रिंग मैंने एक पास करी है नेम के अंदर। अब सपोज that मुझे इस नेम के अंदर ऐसे कई नाम हो सकते हैं, उनको मुझे इसके अंदर डालना रहा तो मैं किस तरीके से डालूंगा, उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं यहाँ पे एरे। थोड़ा प्रैक्टिकली बात करते हैं, मैं डायरेक्टली यहाँ पे करूँगा क्या, थोड़ा यहाँ पे चीज़ें बता देता हूँ मैं पहले। देखो इस इंडेक्स डॉट जेएस के जेएस के अंदर मैं अभी काम कर रहा हूँ, ठीक है। और इनफैक्ट मैंने ऐप डॉट जेएस भी नाम से फाइल बना रखी है, इनफैक्ट मैंने कंपोनेंट्स बना रखा है और इसको मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर रखा है और यहाँ पे मैं इसको रेंडर करवा रहा हूँ। ये चीज़ आपको क्लियर है। अगर आप लोग मेरी React js की जो सीरीज़ है उसको फॉलो करते आ रहे हो तो आपको ये चीज़ें क्लियर है। ओके, मैं यहाँ पे सबसे पहले एक फंक्शन बनाऊँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पे कॉन्स्ट ऐप इक्वल्स टू और इस तरीके से मैं रिटर्न करूँगा। क्या रिटर्न करूँगा मैं, एक एस टू रिटर्न कर देता हूँ आपके लिए एक बार एस टू, और मैं लिख देता हूँ यहाँ पे हेलो वर्ल्ड इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा एक्सपोर्ट करो डिफ़ॉल्ट इस ऐप को और मैं इसको सेव करूँगा। अब मैं जैसे इसको सेव करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा तो मेरे सामने यहाँ पे हेलो वर्ल्ड दिखाई देगा, ये देख सकते हो। अब ये हेलो वर्ल्ड क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने यार इसको एक्सपोर्ट कर दिया और यहाँ पे इस फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट्स के अंदर मैं इसको यूज कर रहा हूँ। लेकिन गाइज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप लोग कोई कंपोनेंट्स बनाते हो तो इसका जो वर्ड का फर्स्ट लेटर होता है ना, मस्ट बी कैपिटल। आपको इसका लेटर कैपिटल करना है पहला और फिर आप लोग यहाँ पे स्मॉल कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। हम लोग एरे बनाते हैं। एरे किस तरीके से बनाते हैं, एरे वैसे ही बनाएंगे जैसे हम लोग JavaScript के अंदर बनाई थी, ठीक है, जैसे PHP के अंदर बनाते थे। लेट नेम्स इक्वल्स टू मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखूंगा बिग ब्रैकेट्स में यहाँ पे लिखूंगा अंकित, मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली अमित, मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली सचिन, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली रोहन। इस तरीके से मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे इसके अंदर चार डेटा पास किए इस नेम्स के अंदर। अब ये एक एरे बन चुका है। अगर मैं आपको यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कराऊँ इस नेम्स को और मैं इसको आपको दिखाऊँ, सेव करता हूँ, ठीक है, और अभी मैं आपको यहाँ पे रिफ्रेश करके इंस्पेक्ट पे क्लिक करके आपको दिखाऊँ तो चीज़ें आपको क्लियर मिलेंगी थोड़ी सी। देखो कहाँ पे गया यार वो, हाँ देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे चार एरे हैं। यहाँ पे सिंपली इसने बोल दिया कि एरे एक एरे है, उसका उसमें चार आपके इंडेक्स हैं, अंकित है जीरो पे। अब आपको ये चीज़ें नोट डाउन कर लेनी है, अगर आपको नहीं पता, आप फर्स्ट टाइम एरे के कंसेप्ट में आए हो तो आपको ये चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी समझनी पड़ेगी। आपको जो भी आपका एरे का इंडेक्स नंबर होता है वो यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होता है। ये अंकित है, इसकी पोजीशन क्या है, जीरो। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ जीरो इस तरीके से, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि इस नेम्स के अंदर जो जीरो इंडेक्स पोजीशन पे जो वैल्यू उसको प्रिंट आउट किया जाए। तो अभी मेरे सामने अंकित प्रिंट होगा, मतलब जीरो पे अंकित है, वन पे अमित है और आपके टू पे सचिन है एंड थ्री पे आपका रोहन है। मैं सेव करता हूँ, पहले जीरो पे दिखाता हूँ आपको। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, थोड़ा नीचे आता हूँ ना, तो आपको यहाँ पे वैल्यू मिलेगी एक, ये देख सकते हो आपको यहाँ पे सिंपली अंकित दो बार मिल रहा है, तो ये दो बार मिल रहा है, इसको हम लोग सॉर्ट आउट करते हैं, लेकिन आप लोग समझ सकते हो मेरे पास यहाँ पे दो बार ये अंकित मिल रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे करता वन, अगर मैं यहाँ पे करता वन सेव करता मैं, तो मेरे सामने क्या मिलता, तो मेरे सामने यहाँ पे क्या मिलता, देखो मैं आपको दिखाऊं तो देखो मेरे सामने यहाँ पे अमित मिल रहा है, तो मतलब वन पे क्या है, अमित है। इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होती है, आपको ये चीज़ यहाँ पे नोट डाउन करनी पड़ेगी, ओके। अब यार मुझे मान लो कि मुझे सारी वैल्यू चाहिए, तो मैं सारी वैल्यू किस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ, या तो मैं यूज़ कर सकता हूँ मेरे फॉर लूप का, या मैं लूप्स पे, मतलब लूप्स पे मैं जा सकता हूँ, और या फिर मैं यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पे एक बहुत ही सिंपल एंड स्वीट मेरे पास यहाँ पे फंक्शन होता है। इनफैक्ट मैंने बात भी करी है, मैंने इसका एक वीडियो भी दिया है आपको JavaScript के अंदर है, नाम इसका है Map, Map Function. अगर मैं नेम्स डॉट मैप करता हूँ इस तरीके से, ठीक है, और मैं नेम्स डॉट मैप करके मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एलिमेंट सेट करता हूँ इस तरीके से, और मैं इसमें कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे एलिमेंट लिखता हूँ और मैं इसको सेव करता हूँ, तो मुझे सारे वैल्यू मिल जाएंगे। मतलब मैप मेथड का काम ये होता है कि वन बाय वन इनको प्रिंट आउट करते जाना। तो मैं आपको दिखाता हूँ यार नीचे, ये देखो अंकित, अमित, सचिन, रोहन और अंकित मेरे सामने यहाँ पे मिल चुकी है। बाय डिफॉल्ट मेरे पास यहाँ पे दो तीन वैल्यू डुप्लीकेट कॉपी हो रही है, इसको आप लोग छोड़ सकते हो, लेकिन कहने का मतलब है कि चीज़ मेरे सामने यहाँ पे प्रिंट आउट हो चुकी है। अब अगर मुझे इसको लिस्ट के अंदर प्रिंट आउट करवाना हो यहाँ पे, तो वो भी हम लोग बड़े आराम से कर सकते हैं यार। तो आपको मैं दिखाता हूँ, देखो मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा, अगर मुझे लिस्ट चाहिए तो मैं सबसे पहले एक अनऑर्डर लिस्ट बनाऊंगा, ठीक है, या फिर मैं एक ऑर्डर लिस्ट बना सकता हूँ इस तरीके से। ओके, और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसके अंदर मैं यहाँ पे, अब यार मुझे ऑर्डर लिस्ट बनानी है ना, तो मैं सबसे पहले एक इस ऑर्डर लिस्ट के अंदर एक फंक्शंस भी आएगा, इनफैक्ट हमारा एक लिस्ट भी आएगी। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक फंक्शन बनाऊंगा डेफिनेटली, मैं लिखूंगा कॉस्ट लिस्ट। आपको मैंने बता रखा है पहला letter capital, list simply data equals to, मैं यहाँ पे फैट एरो फंक्शन चलाऊंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा प्रॉप्स इस तरीके से। अब प्रॉप्स क्या है और प्रॉप्स को मैं यूज़ क्यों करूँ, ये बेसिकली मैंने एक अलग सेपरेट वीडियो के अंदर इस चीज़ के बारे में बात की है, आप लोग उसको ज़रूर चेकआउट करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे लिखेंगे रिटर्न इस तरीके से, ठीक है। और मैं क्या करूँगा यार, मैं ऐसा करूँगा कि एक लिस्ट बनाई जाए, ठीक है, एक लिस्ट बनाई जाए जिसके अंदर लिखा जाए माई नेम इज, ठीक है, बेसिकली मैं यहाँ पे लिख दूंगा प्रॉप्स, ठीक है, dot name, props dot name. अब ये नेम क्या होंगे मैं अभी आपको बताऊंगा, ये नेम क्या है और नेम कहाँ से आया। ये नेम्स नहीं है बेसिकली, ये तो अलग नेम्स है और ये यहाँ पे नेम है। अब ये नेम क्या है, मैं यहाँ पे प्रॉप्स सेंड कर रहा हूँ। ये चीज़ें आपको पता होंगी अगर आप लोगों ने मेरा प्रॉप्स वाला वीडियो देखा है तो। ओके, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सबसे पहले, इसके अंदर मैं लिखूँगा इस तरीके से JAVASCRIPT लिखूँगा इस तरीके से, और मैं लिखूँगा यहाँ पे, आ, मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा यार, मैं यहाँ पे लिखूँगा कि आ, आप लोग क्या करो, आप लोग सबसे पहले तो ऐसा करो कि जो मेरा फंक्शन है, जो मेरा यहाँ पे नेम्स है, ठीक है, इस नेम्स के अंदर मैं सिंपली मैप फंक्शन चलाऊंगा। और मैंने आपको ये चीज़ें बता रखी है, मैं लिखूंगा यहाँ पे कोई भी एलिमेंट होगा उसको मैं इस तरीके से फैटर फंक्शन के साथ डील करके मैं लिख दूंगा इस लिस्ट डेटा को एज ए मैं जेएसएक्स एलिमेंट मानूंगा इसको। और जेएसएक्स एलिमेंट्स क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो फिर तो गड़बड़ है इस तरीके से। और ये फालतू में एक डुप्लीकेट यहाँ पे आया, इसको मैं हटा दूंगा। इसके अंदर मैं लिखूंगा कि यार जो मेरा लिस्ट डेटा है इसके अंदर जो मेरा नेम है ना, ये नेम देखो यहाँ से मैं सेट कर रहा हूँ उसको, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करूँगा। नेम इक्वल्स टू इसके अंदर मैं डाल दूंगा, क्या डाल दूंगा इसके अंदर, ये जो मेरा एलिमेंट है ना इसको मैं यहाँ पे कंप्लीट कॉपी करके इसको मैं लिस्ट के अंदर प्रिंट आउट करवाना चाहता हूँ। यार मैं डाल ही देता हूँ इसको, लिख ही देता हूँ इस तरीके से एलिमेंट इस तरीके से। ओके, इतना ही करना, मैं सेव करूँगा इसको और मैं यहाँ पे चलूँगा, ये देख सकते हो, थोड़ा जूम करता हूँ, my name is Ankit, my name is Amit, my name is Sachin, my name is Rohan. तो इस तरीके से मैं एज ए प्रॉप्स भी मैंने आपको दिखाया इस वीडियो के अंदर। और बेसिकली यार प्रॉप्स को मैंने और डिटेल के अंदर बात की है, आप लोग भी वीडियो भी चेकआउट करें, उसके अंदर मैंने आपको डिफॉल्ट्स प्रॉप्स बताया है, रिक्वायर्ड किस तरीके से हम लोग करते हैं, स्ट्रिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें मैंने उसके अंदर बात की है। लेकिन इसका मेन मुद्दा था कि यार एरे क्या होता है, React js के अंदर हम लोग इसका किस तरीके से यूज़ करते हैं, तो ये चीज़ें आपको बतानी थी, तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे एरे का यूज़ करते हैं। होप कि आपको एरे का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। प्रॉप्स भी मैंने इसके अंदर बता दिया आपको, आपको मैंने मैप फंक्शन भी समझा दिया इस वीडियो के अंदर। तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है यार ये, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को ताकि उन लोगों की भी हेल्प हो सके। कोई भी इसके रिगार्डिंग क्वेरी हो तो मुझे ज़रूर कमेंट आउट करना। और ऐसे ऑसम वीडियोज़ के लिए आप लोग क्या कर सकते हो यार, दबो सकते हो सब्सक्राइब वाले चैनल, ठीक है।
Basically button not a channel यार। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.